हेलो एवरीवन, मैं आशा करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे। Study Lovers Family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम एक नई सीरीज़ लॉन्च कर रहे हैं और ये बहुत ख़ास होने वाली है। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं या बायोलॉजी में इंटरेस्ट रखते हैं तो आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज़ होने वाली है। इस वीडियो में या आने वाले वीडियोस में हम अब क्या करेंगे, बायोलॉजी का टॉपिक वाइज एमसीक्यू डिस्कशन करने वाले हैं। तो टॉपिक वाइज हमारा डिस्कशन रहने वाला है और आज का जो हमारा टॉपिक है वो cell biology से रिलेटेड। तो cell biology का पहला पार्ट ये है। आगे और भी जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके cell biology से बन सकते हैं वो सारे हम डिस्कस करेंगे। और डिस्कशन की खास बात ये है कि डिस्कशन करते हुए मैं आप लोगों को इसके कॉन्सेप्ट भी क्लियर करवाते चलूँगा। जो भी मुझे लगेगा कि ये कॉन्सेप्ट हमें पता होना चाहिए तो वो कॉन्सेप्ट सहित पूरा एनालिसिस, आप इसको थ्योरी की क्लास ही समझ सकते हैं, लेकिन एमसीक्यू के थ्रू एक तो हमारे पास आइडिया रहेगा कि किस तरह के क्वेश्चन इससे बनते हैं। और ये जो टॉपिक वाइज एमसीक्यू हैं ये पूरे नेट नीट एग्ज़ाम्स में पूछे गए क्वेश्चन हैं और इसी लेवल के क्वेश्चन अमूमन चाहे आपका एलटी एग्ज़ाम हो या फिर लेक्चरर का बायोलॉजी का एग्ज़ाम हो या TGT पीजीटी में इसी तरह के प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। तो शुरू कर लेते हैं cell biology का हमारा आज का पहला प्रश्न। सबसे पहले है फ्लूइड मोजेक मोजेक मॉडल के अनुसार प्लाज्मा झिल्ली बनी होती है। ऑप्शन देख सकते हैं, फॉस्फोलिपिड्स व ओलिगोसैकेराइड्स की, फॉस्फोलिपिड्स व हेमिसेलुलोज की, फॉस्फोलिपिड्स व एकीकृत प्रोटीन्स की या फॉस्फोलिपिड्स बाह्य प्रोटीन व आंतरिक प्रोटीन की। तो पहले समझ लीजिए प्लाज्मा झिल्ली या इसको हम बोलते हैं कोशिका झिल्ली भी बोल सकते हैं, सेल मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन। तो कोशिका झिल्ली भी इसको बोलते हैं हम, पहली बात तो ये ध्यान रखेंगे। और इसके अलावा जो प्लाज्मा झिल्ली होती है, फ्लूइ फ्लूइड मोजेक मॉडल जो है ये हिंदी में बोल सकते हैं तरल मोजेक प्रतिरूप। क्या बोलेंगे? तरल मोजेक प्रतिरूप। पहली बात ये ध्यान रखनी है, तरल मोजेक प्रतिरूप भी हम इसको बोलते हैं, तरल मोजेक प्रतिरूप। और ये जो तरल मोजेक प्रतिरूप है ये किसने दिया था, तो ये ध्यान रखना पहले, एक scientist Singer and Nicolson, Singer and Nicolson, Singer and Nicolson ने ये मॉडल दिया था, तरल मोजेक मॉडल। तो सिंगर एंड निकोलसन का मॉडल है तरल मोजेक प्रतिरूप। इन इसके अनुसार क्या है कि जो प्लाज्मा झिल्ली होती है, प्लाज्मा झिल्ली जो है यह क्या है, एक तरह का अर्ध तरल, अर्ध तरल है, अर्ध तरल है, अर्ध तरल। तो ये अर्ध तरल है, कौन सा? प्लाज्मा झिल्ली जो हमारी सेल मेम्ब्रेन होती है। सेल मेम्ब्रेन जो है जीवित एक पतला स्ट्रक्चर होता है हमारी सेल के बाहर से, ठीक है। तो ये ध्यान रख सकते हैं, ये अर्ध तरल है फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के अनुसार। और मॉडल किसने दिया था? सिंगर एंड निकोलसन ने दिया था। और इस तरल में जो प्रोटीन होते हैं, प्रोटीन प्रोटीन जो होते हैं वो मोज़ेक प्रतिरूप में पाए जाते हैं। किस में? मोज़ेक प्रतिरूप में पाए जाते हैं। और जो तरलता इसमें होती है वो क्यों होती है? फॉस्फोलिपिड्स के कारण होती है। किसके कारण? फॉस्फोलिपिड्स के कारण। तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि प्लाज्मा झिल्ली बनी होती है, तो पहली बात फॉस्फोलिपिड्स इसमें होता है, तो फॉस्फोलिपिड्स हमारा सही है, लेकिन फॉस्फोलिपिड्स क्या है, सभी में है, तो और क्या इसमें होते हैं? तो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के अनुसार क्या होता है, फॉस्फोलिपिड के कारण तरलता होती है और तरल में क्या होते हैं, प्रोटीन मूवमेंट करते रहते हैं, तरल में प्रोटीन गति करते रहते हैं, ये ध्यान रख सकते हैं। इसके अलावा जो फॉस्फोलिपिड द्विस्तर, जो प्लाज्मा कला होती है फॉस्फोलिपिड्स के द्विस्तर और प्रोटीन की बनी होती है। प्रोटीन अणु जो होता है वो जो फॉस्फोलिपिड्स का डबल वो होगा, डबल लेयर होती है, उसके अंदर और बाहर दोनों जगह प्रोटीन गति करते रहते हैं, ठीक। तो जो प्रोटीन इसमें होंगे, मतलब मान लीजिए ये जो है प्रोटीन की लेयर है, ठीक है, डबल लेयर प्रोटीन की, सॉरी डबल लेयर फॉस्फोलिपिड्स की डबल लेयर है, और इसके इधर भी प्रोटीन्स हैं और इधर भी प्रोटीन्स हैं, दोनों साइड। तो जो इनर पार्ट में प्रोटीन होते हैं उनको हम कहते हैं इनर प्रोटीन या आंतरिक प्रोटीन, और जो बाह्य बाह्य भाग में प्रोटीन है उनको बाह्य प्रोटीन्स कहते हैं। तो सीधी सी बात है, इसमें क्या है, फॉस्फोलिपिड्स है, आंतरिक प्रोटीन है और बाह्य प्रोटीन है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, फॉस्फोलिपिड्स बाह्य प्रोटीन व आंतरिक प्रोटीन्स की बनी होती है प्लाज्मा झिल्ली। तो पहला क्वेश्चन हमारा हुआ। अगला प्रश्न देख सकते हैं, हेमरलिंग के केंद्रकीय कोशिका द्रव्य प्रयोग में उपयोग किए जाने वाला एसिटाबुलेरिया होता है। क्या होता है एसिटाबुलेरिया, क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक कोशिकीय कवक है, बहुकोशिकीय कवक है, एक कोशिकीय एक केंद्रीय हरा शैवाल है, एक कोशिकीय बहुकेंद्रीय हरा शैवाल है। तो जो हेमरलिंग का जो प्रयोग था न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक या नाभिकीय कोशिका द्रव्य, नाभिकीय कोशिका द्रव्य इन्होंने प्रयोग किया था, नाभिका कोशिका द्रव्य प्रयोग किया था हेमरलिंग ने। और उसमें जो एसिटाबुलेरिया है वो क्या है, एक कोशिकीय एक केंद्रीय हरा शैवाल होता है, एक कोशिकीय एक केंद्रीय हरा शैवाल होता है कोशिका।
न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक जो होता है वो एक कोशिकीय एक हरा शैवाल होता है जो न्यूक्लियोसाइटो साइटोप्लाज्मिक प्रयोग में हैमरलिंग के द्वारा एसिटाबुलेरिया प्रयोग किया जाता है। तो एसिटाबुलेरिया क्या है? एक कोशिकीय एक केंद्रीय यूनिसेलुलर है और एक केंद्र इसमें पाया जाता है एसिटाबुलेरिया में एक केंद्रक पाया जाता है। तो एक केंद्रीय हरा शैवाल है, एक कोशिकीय। और जब हम केंद्रक के टाइप्स पढ़ते हैं तो केंद्रक थ्री टाइप्स के होते हैं, मतलब नंबर में, संख्या में जो है, जो केंद्रक होता है, न्यूक्लियस होता है, थ्री टाइप का होता है नंबर में। एक तो मोनोन्यूक्लियस हो गया, मोनोन्यूक्लिएट हम बोलते हैं, या एक केंद्र की, एक केंद्र की हो गया। दूसरा द्विकेंद्र की हो गया, डाइन्यूक्लिएट, डाइन्यूक्लिएट। और तीसरा जो हमारा होता है वो होता है मल्टी न्यूक्लिएट, मल्टी न्यूक्लिएट। तो यूनिसेलुलर, यूनी यूनिन्यूक्लिएट बोल सकते हैं या मोनोन्यूक्लिएट। मोनोन्यूक्लिएट का एग्जाम्पल क्या हो गया? एक कोशिकीय एक केंद्रीय हरा शैवाल एसिटाबुलेरिया। और जो हमारा द्विकेंद्रिकी होता है डाइन्यूक्लिएट का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है पैरामीशियम, पैरामीशियम, ठीक है। और मल्टी न्यूक्लिएट तो कॉमन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कोसा होमिजीनो होमिजीनेट के से अंगों को पृथक किया जा सकता है। कोसा होमिजीनेट से अंगों को पृथक किया जा सकता है किसके द्वारा? क्रोमेटोग्राफी के द्वारा, एक्सरे प्रकीर्णन द्वारा, विभेदनकारी सेंट्रीफ्यूगेशन द्वारा या स्वरेडियोग्राफी द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है, देखिए ऑप्शन है विभेदनकारी सेंट्रीफ्यूगेशन द्वारा। देखिए सेंट्रीफ्यूगल, सेंट्रीफ्यूज आपने सुना होगा, सेंट्रीफ्यूज, ये समझिए जरा सा। सेंट्रीफ्यूज क्या है? एक उपकरण होता है सेंट्रीफ्यूज जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उत्पन्न करता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उत्पन्न करता है। और कोशिका अंगों के जो सेंट्रीफ्यूज होने पर, मतलब मिश्रण को सेंट्रीफ्यूज होने पर, इससे क्या होता है, विभिन्न जो कोशिकांग होते हैं वो पृथक हो जाते हैं। तो विभेदनकारी सेंट्रीफ्यूग सेंट्रीफ्यूगेशन द्वारा क्या होता है, होमी होमिजीनेट से कोशिका के विभिन्न अंगों को पृथक किया जा सकता है। तो ये ध्यान रख सकते हैं। और जो विभिन्न कोशिकाएं के पृथक, इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, इस प्रक्रिया के लिए एक शब्द ध्यान रखना है, इसको हम कहते हैं अवकलन, अवकलन सेंट्रीफ्यूगेशन, अवकलन सेंट्रीफ्यूगेशन। तो ये ध्यान में रख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा, प्लाज्मा झिल्ली बनी होती है।
और इससे रिलेटेड हमने अभी क्वेश्चन डिस्कस किया था सिंगर एंड निकोलसन मॉडल पे जो था फ्लूइड मोज़ेक मॉडल वाला, ठीक है। तो वही से प्रोटीन व कार्बोहाइड्रेट की, प्रोटीन व लिपिड्स की, प्रोटीन लिपिड्स व कार्बोहाइड्रेट की, प्रोटीन कुछ न्यूक्लिक अम्ल व लिपिड्स की। तो जो प्लाज्मा झिल्ली बनी होती है हमने पढ़ा था कि फॉस्फोलिपिड्स होता है और प्रोटीन होता है, फॉस्फोलिपिड्स की डबल लेयर और प्रोटीन्स। तो जो फॉस्फोलिपिड्स, इसका एक मॉडल और भी आपने पढ़ा होगा, सैंडविच मॉडल, सैंडविच मॉडल। लेकिन सैंडविच मॉडल जो है वो उतना प्रभावी नहीं हुआ था। सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है और जो मान्य है वो सिंगर एंड निकोलसन का फ्लूइड मोज़ेक मॉडल ही है। और उसके अकॉर्डिंग क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स जो हैं प्रोटीन और लिपिड्स के बने होते हैं, प्रोटीन और लिपिड्स के बने होते हैं। तो प्लाज्मा लेमा भी हम बोलते हैं। जो प्लाज्मा लेमा के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। प्लाज्मा लेमा या जो कोशिका झिल्ली नाम दिया था वो नागेली ने दिया था। नागेली साइंटिस्ट का नाम याद रखना है, Nageli and Kramer, Nageli and Kramer. तो नागेली एंड क्रैमर ने नाम दिया था प्लाज्मा लेमा का, या सेल मेम्ब्रेन बोल सकते हैं। सेल मेम्ब्रेन नाम दिया नागेली एंड क्रैमर ने। लेकिन जो प्लाज्मा लेमा नाम दिया था वो प्लोवर ने दिया था, प्लोवर ने कहा था प्लाज्मा लेमा। तो ये ध्यान रख सकते हैं दोनों के नाम। और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के नाम से भी जानी जाती है, सेल मेम्ब्रेन के नाम से भी जानी जाती है, कोशिका झिल्ली के नाम से भी जानी जाती है। तो क्या होता है, प्रोटीन और लिपिड होता है, ठीक है। बहुत अच्छा एग्जाम्पल एक मैं दूं आपको, तो जो आरबीसी होती है, आरबीसी, आरबीसी को क्या कहते हैं, एरिथ्रोसाइट। तो जो एरिथ्रोसाइट्स होती है, एरिथ्रोसाइट्स का जो कंपोजिशन अगर आप देखोगे तो वहाँ पर क्या होता है, 52% तो इसमें प्रोटीन होता है, 52% प्रोटीन और 40% अप्रोक्सीमेट आपका लिपिड होता है, लिपिड। तो ये आरबीसी का जो कंपोजिशन है, आरबीसी की जो प्लाज्मा लेमा है उसमें क्या होता है, प्रोटीन और लिपिड इस अनुपात में होते हैं। तो आंसर हमारा हो जाएगा प्रोटीन व लिपिड्स की बनी होती है। चलिए अगला प्रश्न देख सक देख सकते हैं। पॉलीराइबोसोम्स समूहन होते हैं, पॉलीराइबोसोम्स समूहन होते हैं। ऑप्शन देख लीजिए, राइबोसोम्स व आरआरएनए का, केवल आरआरएनए का, पेरोक्सिसोम्स का, या एमआरएनए द्वारा बंधे अनेक राइबोसोम्स का। तो जो पॉलीराइबोसोम्स होते हैं, पॉलीराइबोसोम्स के बारे में समझ लीजिए। देखिए राइबोसोम्स का पता है ना, राइबोसोम्स, राइबोसोम्स के बारे में थोड़ा सा सुन लीजिए जल्दी से। राइबोसोम्स का जो आ, खोज है पेलेडे ने, पेलेडे ने किस में देखा, एनिमल्स में देखा पेलेडे ने, ये ध्यान रख सकते हैं। और अगर प्लांट्स की बात करें तो Robinson and Brown, Robinson and Brown, तो रॉबिन्सन एंड ब्राउन ने देखा किसमें, प्लांट्स में। तो रॉबिन्सन एंड ब्राउन ने तो प्लांट में देखा और एनिमल में किसने देखा, पेलेडे ने देखा, ये ध्यान रखिए। दूसरा जो आपने क्रोमोसोम्स हमेशा देखा होगा, तो क्रोमोसोम्स आपने देखा होगा कि हम बोलते हैं कि सेवेंटी एस जो हैं वो आपके किस में पाए जाते हैं, प्रोकैरियोट्स में सेवेंटी एस टाइप के, ये प्रोकैरियोट्स में, और एटी एस टाइप के हम पढ़ते हैं कि यूकैरियोट्स में पाए जाते हैं। ये क्या होते हैं, एस इसमें। तो जो सेवेंटी एस और एटी एस होते हैं, इनमें जो एस होती है वो इनकी आ, क्या बोलते हैं, सेडिमेंटेशन रेट होता है, सेडिमेंटेशन रेट होता है, या एस जो डिनोट करता है वो सेडिमेंटेशन रेट को डिनोट करता है, सेडिमेंटेशन रेट, या इसको हिंदी में हम बोलते हैं अवसादन दर, अवसादन दर। तो सेडिमेंटेशन रेट को डिनोट करता है एस। और हमेशा आपने देखा होगा कि जो सेवेंटी एस होती है तो इसको हम देखते हैं कि इसको जब डिवाइड करते हैं तो दो भागों में, फिफ्टी एस, फिफ्टी एस और थर्टी एस। अब आप लोग ये मत बोलना कि फिफ्टी और थर्टी तो एटी होता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ऐसा क्यों नहीं होता है, फिफ्टी और थर्टी एटी ही होता है, लेकिन ये क्या है, ये राइबोसोम्स की उपयुका उप इकाइयाँ होती हैं। क्या होती हैं, उप इकाइयाँ होती हैं, ठीक है। दो उप इकाइयाँ इसकी होती है, फिफ्टी एस और थर्टी एस। किसके लिए, जो यूकैरियोट्स में राइबोसोम पाया जाता है, लेकिन जो प्रोकैरियोट्स में पाया जाता है उसकी सिक्सटी एस और फोर्टी एस सब यूनिट्स हैं ये इसकी, ठीक है। तो ये क्या हैं, सब यूनिट्स हैं, फोर्टी एस और सिक्सटी एस। इतनी बातें समझ आए। आगे देखिए, आगे इसमें क्या होता है कि जो आ, सब यूनिट्स इसकी होती हैं, तो जो फिफ्टी एस है वो बड़ी सब यूनिट हो गई, जो थर्टी एस है वो उसकी छोटी सब यूनिट होती है। अब देखिए जो जो हमारा क्वेश्चन है क्या बोल रहा है, पॉलीसोम भी हम इसको बोलते हैं या पॉलीराइबोसोम्स कहते हैं। इसमें क्या होता है कि जो जब प्रोटीन सिंथेसिस हो रहा होता है, जब प्रोटीन संश्लेषण हो रहा होता है, तो प्रोटीन सिंथेसिस के वक्त क्या होता है कि फोर से लेकर फोर फोर एस जो राइबोसोम्स होते हैं, फोर फाइव मतलब पाँच छः चार पाँच राइबोसोम्स क्या होते हैं, ये अपनी छोटी उप इकाई की मदद से जो क्या करेंगे, अपनी छोटी उप इकाई की मदद से, ठीक, मतलब जैसे ये इसकी बड़ी इकाई हो गई, ठीक है, ये इसकी छोटी उप इकाई हो गई, तो अपनी छोटी उप इकाई की मदद से ये क्या करते हैं, एमआरएनए से मिल जाते हैं। एमआरएनए से मिलकर क्या बनाते हैं, पॉलीसोम्स बनाते हैं या पॉलीराइबोसोम्स बनाते हैं। तो क्वेश्चन का आंसर मिल गया कि ये अनेक राइबोसोम्स क्या होते हैं, एमआरएनए से बंधे होते हैं। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। क्या फिर से सुन लीजिए एक बार कि क्या होता है, प्रोटीन सिंथेसिस के दौरान फोर से लेकर फाइव जो राइबोसोम्स होते हैं, राइबोसोम्स ये क्या करते हैं, अपनी छोटी उप इकाई की मदद से, अपनी छोटी उप इकाई की मदद से, जैसे एनिमल सेल्स की छोटी उप इकाई कौन सी होगी, फोर्टी एस वाली, तो फोर्टी एस वाली इकाई उप इकाई की मदद से ये क्या करते हैं, एमआरएनए के साथ मिलकर फिर क्या बनाते हैं, पॉलीसोम्स बनाते हैं, जिनको पॉलीराइबोसोम्स भी कहते हैं। तो ये ध्यान रखना है, आंसर हो जाएगा एमआरएनए द्वारा बंधे अनेक राइबोसोम्स का। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, न्यूक्लियोप्रोटीन का संश्लेषण इसमें होता है, किस में होता है, न्यूक्लियोप्लाज्मा में, नाभिकीय केंद्रक आवरण में, केंद्रिका में या कोशिका द्रव्य में। तो जो सही उत्तर हो जाएगा, न्यूक्लियोप्रोटीन क्या होता है, इनको हम बोलते हैं ये समयुग्मी प्रोटीन होती हैं। क्या होती हैं, समयुग्मी प्रोटीन्स, न्यूक्लियोप्रोटीन समयुग्मी प्रोटीन्स होती हैं न्यूक्लियोप्रोटीन। इसमें आपने देखा होगा क्या आता है, डीएनए और आरएनए, बहुत अच्छे एग्जाम्पल है न्यूक्लियोप्रोटीन के। न्यूक्लियोप्रोटीन डीएनए और आरएनए होता है। तो डीएनए और आरएनए जो है, तो मतलब डीएनपी डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक प्रोटीन और राइबो न्यूक्लियोप्रोटीन, तो ये क्या करते हैं, ये कोशिका के कोशिका द्रव्य में संश्लेषित होते हैं, कोशिका के कोशिका द्रव्य में, कहाँ, कोशिका द्रव्य में, साइटोप्लाज्म में। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा है, एक वाइवेलेंट बना होता है, एक वाइवेलेंट बना होता है दो क्रोमेटिडों व एक सेंट्रोमियर का, दो क्रोमेटिडों व दो सेंट्रोमियर्स का, चार क्रोमेटिडों व दो सेंट्रोमियर का, या चार क्रोमेटिडों व चार सेंट्रोमियर का। तो सही उत्तर जो हमारा है वो क्या है कि जो वाइवेलेंट होता है ये क्या होता है, देखिए यूँ समझिए कि गुणसूत्र होते हैं, गुणसूत्र, गुणसूत्र तो जानते हैं ना, क्रोमोसोम्स, ठीक। तो गुणसूत्र क्या होते हैं, जब कोई समजात गुणसूत्र, समजात गुणसूत्र, समजात गुणसूत्रों का कोई एक जोड़ा, समजात गुणसूत्रों का एक जोड़ा जो क्या करता है, सेल डिवीजन सुना होगा, अर्धसूत्री विभाजन, ठीक है। तो जो प्रथम अर्धसूत्री विभाजन होता है, तो प्रथम अर्धसूत्री विभाजन की प्रोफेज अवस्था, प्रोफेज अवस्था, प्रोफेज अवस्था में क्या होता है, जाइगोटीन चरण, जाइगोटीन चरण में साथ पाया जाता है। कौन सा, समजात गुणसूत्र जो होते हैं, समजात गुणसूत्रों का एक जोड़ा जो पहली अर्धसूत्री विभाजन की प्रोफेज अवस्था में जाइगोटीन चरण में सात पाया जाता है, उसको हम बोलते हैं बाइवेलेंट। बाइवेलेंट क्या है? समजात गुणसूत्रों का एक जोड़ा है जो सेल डिवीजन के टाइम पे जो प्रथम अर्धसूत्री विभाजन होता है उसकी प्रोफेज अवस्था में सात पाया जाता है। किसके? जाइगोटीन चरण के साथ पाया जाता है। समजात गुणसूत्र का जोड़ा ही क्या कहलाता है? बाइवेलेंट कहलाता है। और यह जो बना होता है यह क्या चार क्रोमेटिडों और दो सेंट्रोमियर्स का बना होता है। चार क्रोमेटिड और दो सेंट्रोमियर का बना होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेंट्रोमियर कहाँ होते हैं? सेंट्रोसोम में होते हैं, तारक काय में होते हैं सेंट्रोमियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी, एक सेकेंड, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की बृहतीकरण क्षमता इससे नहीं जुड़ी होती है। किससे नहीं जुड़ी होती है? ऑप्शन देख सकते हैं, संख्या छिद्र से, वस्तु की फोकल दूरी से, आईपीस की फोकल दूरी से या नलिका लंबाई की। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की जो बृहतीकरण क्षमता है, जो उसका मतलब बड़ा प्रतिबिंब बनाने की जो क्षमता होती है, वो इनमें से किससे नहीं जुड़ी होती है? संख्या छिद्र से, वस्तु की फोकल दूरी, आईपीस की फोकल दूरी या नलिका लंबाई। तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में जो मैग्निफिकेशन बोलते हैं ना, मैग्निफिकेशन, अरे जूम आउट, मोबाइल में तो देखा होगा, मैग्नीफायर एक टूल यूज़ करते हैं हम, जो क्या करता है, जूम करता है चीज़ों को, बड़ा दिखाता है। तो मैग्निफिकेशन क्या होता है? वस्तु लेंस व ऑकुलर लेंस का गुणनफल होता है, ठीक है। तो ये ध्यान रख सकते हैं, मतलब मैग्नी जो ऑकुलर लेंस उसमें लगा होता है उसका और वस्तु का जो लेंस होता है, वस्तु लेंस का होता है, उसका गुणनफल होता है। मतलब मान लीजिए कि फोर्टी एक्स का जो है हमारा वस्तु लेंस है और जो ऑकुलर लेंस लगा हुआ है वो वो टेन एक्स का है, कितना? टेन एक्स का है। तो ये मल्टीप्लाई हो जाएंगे, गुणनफल होता है इसका, तो कितना हो जाएगा? फोर हंड्रेड गुना, तो कितना? फोर हंड्रेड गुना हो जाएगा। तो किसके आंसर हो जाएगा जो हमारा क्या होगा, संख्या छिद्र, संख्या छिद्र। तो संख्या छिद्र, संख्या छिद्र से नहीं जुड़ी होती है, फोकल दूरी से भी जुड़ी होती है, ठीक है, और नलिका लंबाई से भी जुड़ी होती है, तो संख्या छिद्र से नहीं जुड़ा होता है। आगे देखिए, प्लाज्मा झिल्ली का नवीनतम प्रारूप क्या है? नवीनतम प्रारूप क्या है? लेमेलर प्रारूप, इकाई झिल्ली प्रारूप, फ्लूइड मोज़ेक प्रारूप या आणविक लिपिड प्रारूप। नवीनतम बताना है इनमें से।
देखिए हम डिस्कस कर चुके हैं कि जो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है वो सबसे मान्य प्रारूप भी है और सबसे नवीनतम भी है। इससे पहले एक आप मैंने बताया कि सैंडविच मॉडल आया था, सैंडविच मॉडल, सैंडविच मॉडल जो था समझ लीजिए ज़रा सा, ये भी डेनेली और डेविसन ने दिया था, Danielli, Danielli and Davison, Danielli and Davison ने दिया था सैंडविच मॉडल। तो sandwich model Danielli and Davison ने दिया था और इसमें ये बताया था कि जो प्लाज्मा लेमा है उसकी संरचना थ्री लेयर्ड है, थ्री लेयर्ड है, तीन स्तरीय है प्लाज्मा लेमा की संरचना। और इसमें दो परतें तो प्रोटीन की पाई जाती हैं, दो परतें प्रोटीन की पाई जाती हैं और एक जो है फॉस्फोलिपिड की परत पाई जाती है। तो इन्होंने कहा था कि जो प्रोटीन की परतें होती हैं वो बाहर की तरफ होती हैं एवं जो फॉस्फोलिपिड की परत होगी वो भीतर की तरफ, मतलब सैंडविच मॉडल है, बीच में प्रोटीन की परत इस तरह, सॉरी लिपिड्स की परत ये है और प्रोटीन की परत ये सैंडविच, सैंडविच के समान, सैंडविच तो खाया होगा आप लोगों ने, है ना। तो सैंडविच मॉडल ये कहता है, लेकिन इस मॉडल को स्वीकार नहीं किया गया क्योंकि जो प्रोटीन की अवस्था इन्होंने बताई थी वो सही नहीं थी। पहली बात सैंडविच मॉडल। दूसरा जो मॉडल था वो था इकाई कला प्रतिरूप हम बोलते हैं, या यूनिट मेम्ब्रेन मॉडल या कॉन्सेप्ट, इकाई कला प्रतिरूप। एक सैंडविच मॉडल हो गया और दूसरा हो गया इकाई कला प्रतिरूप। तो इकाई कला प्रतिरूप जो था ये दिया था रॉबर्टसन ने, रॉबर्टसन ने दिया था इकाई कला प्रतिरूप, ये ध्यान रख सकते हैं। इसके अलावा इसमें भी क्या बताया था, त्रिस्तरीय संरचना है और सेम वही बताया था, सैंडविच मॉडल के अकॉर्डिंग ही संरचना बताई थी। और ख़ास ये बात बताई थी कि जो समस्त कोशिका झिल्ली के अंदर जो कोशिका में पाए जाने वाली जो समस्त झिल्लियाँ होती हैं वो संरचनात्मक और कार्यात्मक दृष्टि से समान होती हैं। ये बताया कि जो भी सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम, सेल के अंदर जो भी कोशिका झिल्लियाँ पाई जाती हैं वो संरचना और कार्यात्मक रूप से समान होती हैं। बाद में इस मॉडल को भी अस्वीकार कर लिया गया। तो सैंडविच मॉडल हो गया, इकाई कला प्रतिरूप हो गया, दोनों ही मान्य नहीं है। मान्य कौन सा है, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है और फ्लूइड फ्लूइड मोज़ेक मॉडल को हम डिस्कस कर चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, फिर से क्वेश्चन है, एसिटाबुलेरिया से जुड़े हेमरलिंग के प्रयोग में आदान प्रदान होता है, किसका आदान प्रदान होता है? एसिटाबुलेरिया बताया ना कि मोनोन्यूक्लिएट एल्गी है, मोनोन्यूक्लिएट एल्गी, एक केंद्रीय हरा शैवाल, कोशिका द्रव्य का, केंद्रक का, राइजोइड व स्टॉक का या युग्मकों का। तो सही आंसर जो हो जाएगा, तो जे हेमरलिंग ने कब दिया था, 1934 में प्रयोग किया था ये।
आंसर इसका है राइजोइड व स्टॉक का, राइजोइड और स्टॉक का आदान प्रदान होता है। एसिटाबुलेरिया पे इन्होंने प्रयोग किया था। दोनों क्या होते हैं, भिन्न होते हैं, दोनों जो है, दोनों नहीं, राइजोइड और स्टॉक का तो इनमें आदान प्रदान होता है, ठीक है, एसिटाबुलेरिया के अंदर। तो एसिटाबुलेरिया जो है ये इसमें ये साबित किया गया था कि ये जो इसके जो लक्षण हैं वो केंद्रक द्वारा, क्योंकि यूनी मोनोन्यूक्लिएट है वो, तो एक केंद्रक द्वारा वो नियंत्रित होता है। और जो हेमरलिंग के प्रयोग में आदान प्रदान होता था वो राइजोइड वो स्टॉक का होता था, राइजोइड और स्टॉक का। इसमें इन्होंने एसिटाबुलेरिया की दो प्रजातियों के बीच में प्रयोग किया था। एसिटाबुलेरिया एक तो था एसिटाबुलेरिया क्रेनुलाटा, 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 एक एक प्रजाति तो क्रेनुलाटा थी, दूसरी थी मेडिंटरिनी, मेडिंटरिनी, दूसरी कौन सी थी, मेडिंटरिनी। तो इन दोनों के बीच में उन्होंने, इन दो प्रजातियों के बीच में उन्होंने प्रयोग किया था। और यहाँ आदान प्रदान किसका होता है, राइजोइड व स्टॉक का। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी, एक सेकेंड, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की उच्च विश्लेषण क्षमता का कारण होता है विद्युत चुम्बकीय लेंस, इलेक्ट्रॉन बीम की अत्यधिक कम तरंग दैर्ध्य, प्रयोगार्थ प्रकाश स्रोत की कम तरंग दैर्ध्य, प्रयोग किए गए ग्लास लेंसों का उच्च न्यूमेरिकल अपर्चर। तो जो सही उत्तर हो जाएगा, रिजोल्यूशन की बात कर रहे हैं यहाँ पर, रिजोल्यूशन, रिजोल्यूशन बोलते हैं ना हम लोग, मोबाइल में भी तो बढ़ाते हैं रिजोल्यूशन। रिजोल्यूशन अच्छा नहीं आता है तो पिक्चर का जो पिक्सल है वो फटने लग जाता है अगर अच्छे रेजोल्यूशन पे हम पिक्चर क्लिक नहीं करते हैं। तो वही बात यहाँ पर बोली जा रही है कि उच्च विश्लेषण क्षमता जो है किसके कारण होती है। यह क्या होता है, ये इलेक्ट्रॉन बीम की अत्यधिक कम तरंग दैर्ध्य के कारण होती है। क्या होता है कि ये जो रेजोल्यूशन है वो क्षमता है सूक्ष्मदर्शी की। इससे क्या होता है कि जो निकटस्थ कण होंगे, निकटस्थ जो कण होते हैं उनको अलग-अलग पहचाना जा सकता है। जैसे हम आ, क्या देख रहे हैं, आ, कोशिका झिल्ली के देख रहे हैं, अनुप्रस्थ काट को देख रहे हैं सूक्ष्मदर्शी में, तो कोशिका झिल्ली के अंदर जो निकटस्थ कण होंगे वो अलग-अलग साफ दिखाए जाने वाली क्षमता को ही हम विश्लेषण क्षमता कहेंगे या रेजोल्यूशन कहेंगे, ये ध्यान रख सकते हैं। तो रिजोल्यूशन कहते हैं। और इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की रिजोल्यूशन क्षमता अधिक होती है कब, जब इलेक्ट्रॉन बीम की अत्यधिक कम तरंग दैर्ध्य रहेगी, ठीक है। तो ये ध्यान रख सकते हैं, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है विश्लेषण क्षमता योग्यता होती है। विश्लेषण क्षमता योग्यता होती है दो निकटस्थ बिंदुओं को पहचानने की क्षमता, दो निकटस्थ वस्तुओं को पहचानने की क्षमता, अंगों को पहचानने की क्षमता, वस्तु चित्र को उन्नत बनाने की क्षमता। तो अभी बताया दो निकटस्थ रखे कणों को अलग-अलग पहचानने की क्षमता, आंसर हो जाएगा दो निकटस्थ वस्तुओं को पहचानने की क्षमता। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा कोशिका झिल्ली का फ्लूइड मोज़ेक मॉडल प्रस्तुत किया। फिर से वही क्वेश्चन है, किसने प्रस्तुत किया था? तो सिंगर एंड निकोलसन ने, सिंगर एंड निकोलसन ने। वाटसन और क्रिक का पता है, वाटसन और क्रिक का डीएनए का डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर दिया था। और डेनियली एंड डेविसन मैंने बताया अभी आपको कौन सा model, sandwich model, Danielli and Davisson ने। राइबोसोम की खोज किसने की थी? ऑप्शन देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइबोसोम्स की खोज किसने की? गोल्जी ने, पोर्टर ने, डी रॉबर्ट्स ने या पैलेड ने? जैसे कि मैं बता चुका हूँ कि पैलेड ने, किसने? पैलेड ने देखा था सबसे पहले किसमें? एनिमल्स में। एनिमल्स में राइबोसोम्स को देखा था किसने? पैलेड ने। और पैलेडे ने। और प्लांट्स में किसने देखा था? रॉबिन्सन एंड ब्राउन ने। तो रॉबिन्सन एंड ब्राउन ने किसमें देखा था? प्लांट्स में। तो दोनों क्वेश्चन पूछ सकता है। अभी जनरली अगर खोज पूछे तो पैलेडे आंसर होगा, अगर पूछे कि प्लांट में किसने की थी तो रॉबिन्सन एंड ब्राउन हमारा आंसर होगा। और बाकी पता ही है राइबोसोम्स क्या होता है, R N A, R R N A plus protein के बने होते हैं, R R N A plus protein के बने होते हैं और यूकैरियोट्स और प्रोकैरियोट्स दोनों तरह की सेल्स में पाए जाते हैं राइबोसोम्स। तो और दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, सेवेंटी एस और एटी एस। और किस आधार पर? ये सेडिमेंट्री रेट के आधार पर या अवसादन कांस्टेंट गुणांक के आधार पर, अवसादन गुणांक के आधार पर या सेडिमेंट्री रेट के आधार पर। तो ये हो गया हमारा राइबोसोम्स। आगे देखिए, कोशिका भित्ति प्रदर्शित करती है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो कोशिका भित्ति हमारी होती है वह क्या प्रदर्शित करती है? इनमें से पूर्ण पारगम्यता, अर्धपारगम्यता, भिन्नात्मक पारगम्यता या अपारगम्यता। आंसर हो जाएगा जो कोशिका भित्ति हमारी होती है वो पूर्ण पारगम्यता प्रदर्शित करती है। पूर्ण पारगम्यता का मतलब क्या होता है? पूर्ण पारगम्यता का मतलब ये है कि पदार्थों का को कोशिका के अंदर और बाहर आने जाने में क्या करता है, मतलब परिसरण में सहायता करती है, तो इसको बोलते हैं हम पूर्ण पारगम्यता। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, दिए हुए कणों में दिए हुए कणों में नए कोशिका भित्ति कणों का जुड़ना कहलाता है। भंडारण, एपोजिशन, समानाधिकरण, इंटरसेप्शन या एग्रीगेशन, एकत्रीकरण। दिए हुए कणों में नए कोशिका भित्ति कणों का जुड़ना क्या कहलाता है? तो क्या होता है, देखिए जो हमारी सेल वॉल होती है, सेल वॉल जो होती है, कोशिका भित्ति जो हमारी होती है वह दो तरह से बढ़ती है। एक तो हम इंटरसेप्शन, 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 इसमें क्या होता है, जो प्राथमिक भित्ति होती है उसमें खिंचाव होता है और द्वितीयक भित्ति पदार्थों का जमाव उस पर होता है। मतलब जो प्राइमरी लेयर होती है एक पहले ये समझ लीजिए, जो हमारा सेल वाल होता है, कोशिका भित्ति होती है, तो कोशिका भित्ति के जो घटक हम जब पढ़ते हैं, इसकी जो संरचना जब हम देखते हैं तो इसमें तीन संरचनाएं देखने को मिलती हैं मुख्य रूप से। एक मध्य पटलिका, मध्य पटलिका इसको हम बोलते हैं मिडिल लेमिला, मध्य पटलिका या मिडिल लेमिला। दूसरा प्राथमिक कोशिका भित्ति और द्वितीय कोशिका भित्ति, प्राथमिक कोशिका भित्ति और द्वितीय कोशिका भित्ति, ठीक। तो ये तीन संरचनाएं इसमें देखने को मिलती है, एक प्राइमरी सेल वाल और सेकेंडरी सेल वाल। तो दो तरह की कोशिका भित्तियाँ हो गई और एक हो गया मिडिल लेमिला। चलिए यहाँ पर देखिए, मैं कोशिश करता हूँ बनाने की, ठीक है। ये अभी देखिए क्या है, ये जो बीच वाला पार्ट है ये मिडिल लेमिला है, एम एल लिख दिया मैंने, मध्य पटलिका है, ठीक है। और इसके दोनों ओर, ठीक है, कुछ भाग तक, यहाँ तक और यहाँ तक, ये क्या होती है, ये प्राथमिक कोशिका भित्ति होती है दोनों, ठीक है। तो पी सी डब्ल्यू लिख दिया मैंने, P C W, primary cell wall. ये क्या है, दोनों तरफ कुछ क्षेत्र तक क्या है, प्राइमरी सेल वाल है, ये ध्यान रख सकते हैं। दूसरा, इसके पीछे का जो भाग है ये क्या है, ये सेकेंडरी सेल वाल है, इस तरफ भी और इस तरफ भी, ये क्या है, सेकेंडरी सेल वाल है। तो ये है मतलब कोशिका भित्ति है। अब क्या होता है, देखिए मैंने कहा जो इंटरसेप्शन होता है, इंटरसेप्शन में क्या होता है कि जो प्राथमिक भित्ति होती है, प्राइमरी सेल वाल है, इसमें खिंचाव होगा और खिंचाव होने के कारण क्या होगा, जो सेकेंडरी सेल वाल है, सेकेंडरी सेल वाल है, इसके पदार्थों का जमाव उस पर होता है, इसके पदार्थ इस तरफ खींच चले आएंगे, इसका जमाव इस पर हो जाएगा, प्राइमरी सेल वाल पे हो जाएगा, ठीक। इसको कहते हैं इंटरसे-, इंटरसेप्शन। और दूसरा जो हमारा होता है, दूसरा है एपोजिशन, एपोजिशन, ठीक। एपोजिशन ये वाला समानाधिकरण जिसको हम बोलते हैं। तो एपोजिशन में क्या होता है, द्वितीयक भित्ति के जो पदार्थ होते हैं वो एक पतली परत के रूप में जम जाते हैं, एक पतली परत बना लेते हैं जो सेकेंडरी सेल वाल के पदार्थ होते हैं। अब देखिए क्या बोल रहा है, दिए हुए कणों में नए कोशिका भित्ति कणों का जुड़ना कहलाता है। तो इसके कण जुड़ किस में रहे हैं, जुड़ किस में रहे हैं, जो हमने इंटरसेप्शन पढ़ा, इंटरसेप्शन। तो आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। तो ये समझ आ गया, जो कोशिका सेल वॉल हमारी होती है इस तरह का स्ट्रक्चर होता है, बीच का जो भाग होता है इसको हम मिडिल लेमेला कहते हैं, मध्य पटलिका कहते हैं, और इसके इस साइड जो है प्राइमरी सेल वॉल होती है और इस साइड क्या होती है, सेकेंडरी सेल वॉल होती है। चलिए अब देखिए आगे, नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन, नेक्स्ट देख लीजिए, एंगस्ट्रॉम बराबर होता है, एंगस एक एंगस्ट्रॉम जो है कितने के बराबर होता है? Zero point zero one micrometer या zero point zero zero one micrometer या zero point zero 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 one micrometer या zero point zero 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 one micrometer. तो एक एंगस्ट्रॉम जो होता है zero point zero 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 one micrometer के बराबर होता है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। एंगस्ट्रॉम जो होता है तो अगर मीटर में देखें तो मीटर में ten to the power minus ten metre में होता है एक एंगस्ट्रॉम के बराबर, और सेंटीमीटर में ten to the power minus eight centimetre में अगर पूछ लिया जाए कभी, ठीक है, तो ये ध्यान रख सकते हैं। आगे देखिए, एफ ज़ीरो और एफ वन कणों के ऑक्सीसोम्स पाए जाते हैं। एफ ज़ीरो और एफ वन कणों के ऑक्सीसोम्स कहाँ पाए जाते हैं? ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन है थाइलोकॉइड्स पर, माइटोकॉन्ड्रियल सतह पर, माइटोकॉन्ड्रिया की आंतरिक झिल्ली पर, हरित लवक की सतह पर। आंसर हो जाएगा हमारा जो ऑक्सीसोम्स होते हैं एफ ज़ीरो एफ वन कणों के ऑक्सीसोम्स जो हैं वो माइटोकॉन्ड्रिया की आंतरिक झिल्ली पर पाए जाते हैं। और ये जो माइटोकॉन्ड्रिया की आंतरिक झिल्ली होती है, क्रिस्टी नाम आपने सुना होगा, क्रिस्टी, क्रिस्टी, ठीक है, इसको हम क्रिस्टी बोलते हैं। क्रिस्टी जो नाम दिया था ये भी पैलेडे ने दिया था, पैलेडे, पैलेडे का नाम ध्यान रख सकते हैं। और जो क्रिस्टी होती है इसके बारे में खास बात ये है कि क्रिस्टी पर क्या होते हैं, जो ये बोल रहे हैं एफ ज़ीरो और एफ वन कण जो हैं ऑक्सीसोम्स, इनको हम एलिमेंट्री पार्टिकल्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एलिमेंट्री पार्टिकल्स भी बोलते हैं एफ ज़ीरो और एफ वन कणों को, तो एलिमेंट्री पार्टिकल बोलते हैं। और ये जो कण होते हैं ये क्या करते हैं, ये टेनिस रैकेट के समान होते हैं। टेनिस रैकेट तो देखा है ना, तो टेनिस रैकेट के समान ये स्ट्रक्चर में होते हैं। और ये ऑक्सीसोम जो होते हैं वो क्रिस्टी से जुड़ा रहता है, क्रिस्टी से जुड़ा रहता है। और इसके ऊपर जो है आ, क्या होता है, एटीपी निर्माण होता है, ठीक है, तो ये ध्यान रख सकते। तो माइटोकॉन्ड्रिया की आंतरिक झिल्ली पर, जिसको हम कहते हैं क्रिस्टी, क्रिस्टी नाम किसने दिया था, पैलेडे ने दिया था, तो ये ध्यान रख सकते हैं। अब बढ़िए आगे, नेक्स्ट है, सभी कवकों की संरचना समान होती है क्योंकि वे, ऑप्शन देख सकते हैं, क्योंकि वे स्टार्च, हाँ यही क्वेश्चन है ना ट्वेंटी, क्योंकि वे स्टार्च, वसा व प्रोटीन का भंडारण कर सकते हैं, एक प्रकार से दूसरे प्रकार में बदल सकते हैं, समान कार्य करते हैं, साथ साथ पाए जाते हैं। तो कवकों के बारे में क्या है, सभी कवक संरचना में समान होते हैं, जिसके कारण वो क्या होते हैं, एक दूसरे में आसानी से परिवर्तित हो सकते हैं। और एक सेकेंड मैं क्या पढ़ रहा हूँ, लवक, लवक है बेटा ये प्लास्टिड, ठीक है, प्लास्टिड, प्लास्टिड की बात कर रहे हैं। संरचना में समान होते हैं, तो संरचना में समान होने के कारण ये क्या कर सकते हैं, एक प्रकार से दूसरे प्रकार में चेंज हो सकते हैं, एक प्रकार से दूसरे प्रकार में चेंज हो सकते हैं, ये ध्यान रख सकते हैं। और एक प्रकार से दूसरे प्रकार में बदल सकते हैं। एक बहुत अच्छा एग्जांपल बताऊं मैं आप लोगों को, आपने टमाटर देखा होगा, टमाटर, ठीक है, तो टमाटर में जो प्लास्टिड, प्लास्टिड का काम क्या होता है, कलर देना होता है ना, कलर लवकों के कारण क्या होता है, कलर आता है। तो टमाटर आपने देखा होगा कि जब कच्चा रहता है, कच्चा रहता है तो कैसा रहता है, हरा रहता है, ठीक है, हरा तो क्या होगा, क्लोरोप्लास्ट होगा, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट के कारण होता है ना हरा रंग, ठीक, तो हरा रंग क्लोरोप्लास्ट के कारण। और फिर क्या होता है कि क्रोमोप्लास्ट के कारण कलर बदल जाता है। तो ये एग्जाम्पल्स हैं किसके, मतलब एक प्रकार से दूसरे प्रकार में बदल सकते हैं लवक आपके प्लास्टिड, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, बाह्य आवरणकारी झिल्ली अनुपस्थित होती है, इनमें से किसमें बाह्य आवरणकारी झिल्ली अनुपस्थित होती है? देखिए ऑप्शन देख सकते हैं, केंद्रक में, लाइसोसोम्स में, माइटोकॉन्ड्रिया में या लवकों में। तो जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, जो हमारा न्यूक्लियस होता है उसके जो है बाह्य आवरणकारी झिल्ली अनुपस्थित होती है, ठीक है, तो ये ध्यान रख सकते हैं। तो आवरण कला जो होती है इसके अंदर न्यूक्लियोलस पाया जाता है ना, तो उसके बाहर जो है आवरण कला का अभाव होता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एपारेटो रेटिकुलियर होता है? एपारेटो रेटिकुलियर होता है। ऑप्शन देख सकते हैं, गोल्जी एपरेटस, अंतर प्रद्रव्यी जालिका, सूक्ष्म तंतु या सूक्ष्म नलिकाएं। तो सही उत्तर हो जाएगा जो गोल्जी एपरेटस या गोल्जी काय होता है वो क्या होता है, एपारेटो और रेटिकुलियर होता है। तो थोड़ा सा गोल्जी एपरेटस या गोल्जी बॉडी, गोल्जी काय हम बोलते हैं, इसके बारे में जान लीजिए। ये क्या होता है, सिंगल मेम्ब्रेन सेल होता है, single membrane bound, single membrane bound, ठीक है, या क्या बोलते हैं, एकक झिल्ली युक्त होता है। गोल्जी बॉडी जो होती है एकक झिल्ली युक्त होती है। और प्लांट्स, प्लांट सेल में इसको गोल्जी बॉडी नहीं कहते हैं, बल्कि क्या बोलते हैं, डिक्टियोसोम बोलते हैं, डिक्टियोसोम, ये ध्यान रख सकते हैं। इसके अलावा बाकी तो पता ही है, गोल्जी बॉडी के जो फाउंडर थे कैमिलो गोल्जी के नाम पर ही इसका नाम गोल्जी बॉडी है, ठीक है। और इसके जो अन्य नाम होते हैं, लाइपोकॉन्ड्रिया भी बोलते हैं, लाइपोकॉन्ड्रिया, गोल्जी एपरेटस बोल सकते हैं। इसके अलावा एक और वर्ड यूज़ करते हैं, बेकर्स बॉडी, बेकर्स बॉडी, तो ये ध्यान रख सकते हैं। तो गोल्जी एपरेटस हो जाएगा सही आंसर। आगे बढ़ते हैं, एसिटाबुलेरिया पर हेमरलिंग द्वारा किए गए प्रयोग ने किसकी भूमिका को सिद्ध किया? फिर से वही क्वेश्चन है। तो एसिटाबुलेरिया में क्या क्या था कि जो केंद्रक में आनुवांशिक संरचना होती है उसकी उपस्थिति को शो किया था, केंद्रक में आनुवांशिक संरचना के बारे में बताया था।
देख लीजिए, ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन क्या दिए हैं। ऑप्शन दिए हैं भिन्नात्मक नियंत्रण में कोशिका द्रव्य की, आनुवांशिकता में कोशिका की, आनुवांशिकता में गुणसूत्रों की, केंद्रीय नाभिकीय कोशिका द्रव्य अनुपात की। तो जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, आनुवांशिकता में कोशिका की। तो आनुवांशिकता में जो केंद्रक की भूमिका है उस पर इनका ये प्रयोग था। केंद्रक में जो आनुवांशिक सूचना की उपस्थिति रहती है, क्योंकि ये देखा गया जो एसिटाबुलेरिया था वो क्या था, मोनोन्यूक्लिएट था, मोनोन्यूक्लिएट था मतलब एक केंद्रीय, एक केंद्रीय हरा शैवाल था। तो इन्होंने यह सिद्ध किया कि जो आनुवांशिक सूचनाएं होती हैं वो केंद्रक, केंद्रक में आनुवांशिक सूचना की उपस्थिति रहती है। तो ये ध्यान रख सकते हैं। तो आनुवांशिकता में कोशिका की भूमिका को सिद्ध किया किसने, हेमरलिंक के प्रयोग में एसिटाबुलेरिया पे जो प्रयोग हुआ था। नेक्स्ट है, नियमनकारी पदार्थ डीएनए श्रृंखला से किसी विशिष्ट प्रोटीन का जुड़ने का अध्ययन किया जा सकता है। अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगेशन द्वारा, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी द्वारा, प्रकाश सूक्ष्मदर्शी द्वारा या एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी द्वारा, क्रिस्टलोग्राफी द्वारा। तो जो एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी द्वारा क्या किया जा सकता है, जो विशिष्ट प्रोटीन के नियमन, नियमनकारी डीएनए के जुड़ने का अध्ययन किया जा सकता है। आंसर हो जाएगा एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी द्वारा। नेक्स्ट है, स्लाइडेन व स्वान का नाम जुड़ा है, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, कोशिका मत से, कोशिका आनुवांशिकता के मत से, केंद्रक कोशिका नियंत्रण केंद्र का कार्य करता है। ये तो सबसे फेमस क्वेश्चन है ना, स्लाइडेन और स्वान ने दिया, क्या दिया था, कोशिका मत दिया था। इसको हम कोशिका सिद्धांत भी कहते हैं, ठीक है। तो कब की बात है, 1939 की बात है। 1939 में इन्होंने क्या किया था, ये तब आया कोशिका सिद्धांत। कब, कोशिका की खोज तो बहुत पहले हो, हो चुकी थी ना। कोशिका सेल वॉल को देखा था सबसे पहले कॉर्क में, किसने, रॉबर्ट हुक ने। लेकिन ये कोशिका मत बाद में आया। बाद में क्यों आया, जब इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज हो गई तो इन्होंने क्या किया, सूक्ष्मदर्शी अध्ययन किया उसका कोशिका का, और उसके आधार पर कोशिका सिद्धांत दिया। और कोशिका सिद्धांत के अनुसार क्या होता है, प्रत्येक जीव का शरीर जो होता है वो कोशिकाओं से बना होता है, ठीक है। और नई कोशिका की उत्पत्ति पूर्व निर्धारित कोशिकाओं, पूर्व में उपस्थित कोशिकाओं से होती है। नेक्स्ट देख लीजिए, कोशिका की कोशिकीय संरचना की हमारी वर्तमान जानकारी के आधार पर कोशिका मत के लिए क्या सही है। अपनी वर्तमान जानकारी के अनुसार हमें इसका आंसर लगाना है, ठीक है। ऑप्शन देख सकते हैं, उपकोशिकीय संरचनाओं जैसे हरित लवकों, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज के कारण इसको उन्नत करना होगा। उन्नत कोशिका मत के अनुसार सभी जीव प्रजनन योग्य कोशिकाओं के बने होते हैं। या आगे देख लीजिए, कोशिका मत उपयुक्त नहीं है क्योंकि सभी जीवों में कोशिकीय संगठन नहीं होता है। एग्जाम्पल, विषाणु में कोशिकीय संगठन नहीं होता है। इसके अलावा कोशिका मत से अभिप्राय है कि सभी जीव कोशिकाओं के बने होते हैं जो कि प्रजनन योग्य व अयोग्य होते हैं। तो कोशिका मत के अनुसार हमारा क्या होना चाहिए, जो सही आंसर है वो सी होना चाहिए, कोशिका मत उपयुक्त, क्योंकि अपवाद है विषाणु इसका, ठीक है। और क्योंकि विषाणु क्या होते हैं, उनमें कोशिकीय मशीनरी तो होती नहीं है, उनमें क्या होता है प्रोटीन आवरण से वो घिरे रहते हैं और डीएनए होता है या आरएनए होता है, दोनों नहीं होते हैं वायरस में, या तो डीएनए होगा या आरएनए होता है। तो आरएनए रज्जु इसमें होते हैं, तो और कोशिकांग जो होते हैं सेल ऑर्गेनेल्स वो सारे एब्सेंट रहते हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए, लसिका ग्रंथि गुणसूत्रों पॉलीटीन गुणसूत्रों में युगलन, लसिका ग्रंथि गुणसूत्रों या इनको पॉलीटीन गुणसूत्र भी कहते हैं में युगलन अनुपस्थित होता है, कभी-कभी होता है, असमजात गुणसूत्रों के बीच होता है या समजात गुणसूत्रों के बीच होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो समजात गुणसूत्रों के बीच दैहिक युग्मन होता है। समजात गुणसूत्रों मतलब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर। तो पॉलीटीन गुणसूत्रों में जो है समजात गुणसूत्रों के बीच युगलन होता है। पॉलीटीन जो गुणसूत्र होते हैं वो साइज में बहुत बड़े होते हैं। अमूमन जो क्रोमोसोम होते हैं उनका size zero point two five, zero point two five micron से लेकर थर्टी माइक्रोन तक होता है, ठीक है। लेकिन जो पॉलीटीन गुणसूत्र होते हैं और इसके अलावा लैम्ब्रस, लैम्ब्रस माइक्रोसोम, लैम्ब्रस क्रोमोसोम और पॉलीटीन गुणसूत्र ये साइज़ में बहुत बड़े होते हैं, अपवाद माने जाते हैं, ठीक है। तो साइज़ में ये, ये बोला जाता है कि 800 से लेकर two thousand, two thousand micron तक इनकी, इनका साइज़ होता है। तो एक बात ये ध्यान रख सकते हैं। इसके अलावा गुणसूत्र के बारे में ध्यान रख सकते हैं कि सर सबसे पहले स्ट्रॉसबर्गर एक साइंटिस्ट हुए थे, स्ट्रॉसबर्गर ने देखा था। और इसके अलावा जो गुणसूत्र नाम है वो वाल्डेयर ने दिया था। किसने? वाल्डेयर ने। तो वाल्डेयर ने दिया था गुणसूत्र नाम, ठीक है। तो ये ध्यान रख सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अगला और आज का हमारा लास्ट प्रश्न, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो आज हम इतने ही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ऑप्शन देख, क्वेश्चन देख लीजिए। कोशिका झिल्ली के वे जीव रसायन जो कोशिका पहचान व जुड़ाव का कार्य करते हैं कहलाते हैं प्रोटीन्स, लिपिड्स, प्रोटीन्स व लिपिड्स, ग्लाइकोप्रोटीन्स व ग्लाइकोलिपिड्स। तो आंसर हो जाएगा हमारा कोशिका पहचान व उनसे जुड़ाव कोशिका कला में कौन करता है, ग्लाइकोलिपिड्स और ग्लाइकोप्रोटीन्स करते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रख सकते हैं। ये क्या होते हैं, कार्बोहाइड्रेट अणुओं के बने होते हैं और लिपिड और बाह्य प्रोटीन्स इनमें पाए जाते हैं, ठीक है। तो खास बात है, जैसे आप लोग देखते हैं ना, जब आ, क्या बोलते हैं, जब हमारा जब ऑर्गन ट्रांसफ़र होता है, ऑर्गन ट्रांसफ़र, ठीक है। तो जैसे सीधा सा एग्जाम्पल है, जैसे हमारी किडनी की सेल है, ठीक है, किडनी की सेल है, किडनी की सेल में अगर किडनी की सेल को अगर लीवर की सेल में डाल दिया जाए तो लीवर की सेल, लीवर उसको कभी एक्सेप्ट नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि जो ये ग्लाइकोप्रोटीन्स और ग्लाइकोलिपिड्स होते हैं ये वहाँ पर कार्य करते हैं सेल को पहचानने का, कोशिका को पहचानने का और उससे जुड़ाव का कार्य करते हैं। तो अगर इन्हें लगता है कि हमारा पार्टिकल नहीं है तो वो पहचान लेती है कोशिका को, ठीक है। तो यही होता है जब सर्जरी होती है, सर्जरी वगैरह होती है तो वहाँ पर भी ये चीज़ें काफ़ी मायने रखती हैं, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को बातें क्लियर हुई होंगी। तो कोशिश है, शुरुआत मैंने की है कि इस तरह से हम बायोलॉजी को पढ़ते रहेंगे और ये जो एमसीक्यू हैं बहुत इम्पोर्टेंट मुझे लगे, ठीक है। और ये पूरे नेट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं जो मैंने इंक्लूड किए हैं और इनसे मैंने कोशिश की है कि आप लोगों को कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो बायोलॉजी के, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को लेक्चर पसंद आया होगा। पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें और आप अपने ज़रूरी सजेशन मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि क्या हम इसमें और बेहतर कर सकते हैं, क्या कमियां हैं वो भी बता सकते हैं। आपके सजेशन बिल्कुल ऑलवेज़ एक्सेप्टेबल हैं, मैं आगे और बेहतर कोशिश करने का प्रयास करूँगा। तो थैंक्स एवरीवन, अपना ध्यान रखिए, आप लोग स्वस्थ रहें। Thanks a lot for listening. मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।